प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम कक्षा पाँच की जो अंग्रेजी की पाठ्य पुस्तक है उसका जो पहला लेसन है इसमें एक पोयम दी गई है don't Give Up नाम से। इस पोयम को प्यारे बच्चों हम इस वीडियो में समझेंगे, पढ़ेंगे और आपको ये पोयम बहुत ही एक अच्छा गहरा संदेश देने वाली है, तो आप ध्यान से इस पोयम को पढ़ना शुरू कीजिए। शुरू करते हैं प्यारे बच्चों अपनी इस वीडियो को। हमारी ये जो पोयम है, इस पोयम का नाम क्या है? Don't give up. Don't give up का मतलब होता है हिम्मत नहीं हार जाना या पीछे नहीं हट जाना, कभी घबरा नहीं जाना। Don't give up मतलब छोड़ना नहीं है, प्रयास करते रहना है, चाहे मुसीबत कितनी भी आ जाए। इसका मतलब ये होता है कि आप कितनी भी बड़ी मुसीबत हो, घबराएंगे नहीं, पीछे नहीं हटेंगे, हमेशा कदम आगे ही बढ़ता रहेगा। तो don't Give Up का मतलब क्या होता है? पीछे नहीं हट जाना, छोड़ नहीं देना, प्रयास करते रहना है, प्रयास छोड़ नहीं देना, don't Give Up. अब प्यारे बच्चों, इस पोएम को हम लाइन बाय लाइन समझते जाएंगे। सबसे पहले हमारा पहला जो पैराग्राफ है, if you keep on going, अगर आप चलते रहे, अपने रास्ते पर आगे बढ़ते रहे, कभी पीछे नहीं हटे, अगर आप मेहनत करते रहे, परिश्रम करते रहे, ईमानदारी से काम करते रहे, एंड नेवर स्टॉप, और कभी रुके नहीं, कभी थके नहीं, कभी हारे नहीं, कभी पीछे हटे नहीं, तो फिर जानते हैं क्या होगा? You can keep on going, अगर आप चलते रहे, कभी रुके नहीं, तो पता है आपको एक दिन क्या मिलेगा? You can make it to the top, तो आप अपनी मंजिल को प्राप्त कर लेंगे, अपनी मंजिल को पा लेंगे, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे और जहां आपको जाना था वहां पर पहुंच जाएंगे। ऐसा तभी संभव है जब आप रुकेंगे नहीं। If you keep on going, अगर आप मेहनत करते रहे, ईमानदारी से, लगन से आगे बढ़ते रहे और अपने लक्ष्य के प्रति आप जागरूक रहे, तो ऐसा तभी संभव है जब आप कभी रुकेंगे नहीं, कभी हारेंगे नहीं, कभी पीछे हटेंगे नहीं, चाहे मुसीबतें कितनी भी क्यों ना आ जाए, लेकिन आपको हार नहीं माननी है, क्योंकि आपने पढ़ा होगा कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इसलिए आपको मेहनत करते रहना है और एक दिन आप ज़रूर अपनी मंजिल को प्राप्त कर लेंगे। अब हम देखते हैं प्यारे बच्चों इस कविता के दूसरे पैराग्राफ को। दूसरा पैराग्राफ क्या है? Life is full of mountains, हमारा जो जीवन है वो कठिनाइयों से भरा हुआ है। माउंटेन्स का मतलब यहाँ पर है कठिनाइयाँ, मुसीबतें। हमारा जीवन सुख दुख से, मुसीबतों से भरा पड़ा है, लेकिन इन कठिनाइयों से आपको घबराना नहीं है। कुछ कठिनाइयाँ तो some are big and some are small, कुछ कठिनाइयाँ तो बहुत बड़ी होती हैं, लेकिन कुछ कठिनाइयाँ छोटी भी होती हैं।
फिर आगे क्या, but if you don't give up, लेकिन अगर आप इन कठिनाइयों से घबराकर हिम्मत नहीं छोड़ते हैं, अगर आप इन कठिनाइयों का डट कर सामना करते हैं, अगर आप इन कठिनाइयों को नज़रअंदाज कर देते हैं और अपने रास्ते पर अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ते चले जाते हैं, तो एक दिन पता है क्या होगा? You can overcome them all. आप इन सब मुसीबतों को अपने वश में कर सकते हो, अपने काबू में कर सकते हो। फिर ये समस्याएं, ये मुसीबतें, ये कठिनाइयाँ आपको परेशान नहीं करेंगी। ऐसा तभी होगा जब आप अपने मन में दृढ़ विश्वास लिए हो और आपको सिर्फ एक ही बात दिख रही हो कि हमें तो अपनी मंजिल प्राप्त करनी है, आपका सपना सिर्फ अपने लक्ष्य की ओर हो, तब आपको ये चीज़ें विचलित नहीं करेंगी। इसलिए प्यारे बच्चों, आपको ईमानदारी से मेहनत करनी है, अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते चले जाना है और जीवन में हमेशा गलत चीज़ों से दूर रह करके आपको मेहनत करनी है, पढ़ाई करनी है और अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते चले जाना है। आगे क्या लिखा है प्यारे बच्चों, इस कविता के जो तीसरा पैरा है उसमें क्या लिखा है उसको देखते हैं। अब तीसरा पैराग्राफ में सो कीप ऑन गोइंग, इसलिए आगे बढ़ते रहिए, इसलिए आगे बढ़ते रहना। सो कीप ऑन गोइंग, चलते रहना, रुकना नहीं है, चलते रहना। ट्राई नॉट टू स्टॉप, अगर आप किसी काम को ये देखते हैं कि ये काम कठिन है, ट्राई, ट्राई मतलब उसके लिए प्रयास कीजिए, प्रयत्न कीजिए, कोशिश कीजिए। नॉट टू स्टॉप, रुकने के लिए नहीं, उसको पूरा करने के लिए ही हमें प्रयास करना है। ट्राई नॉट टू स्टॉप, आप रुक जाएंगे ऐसे प्रयास नहीं करना है, आपको किसी भी काम को पूरा करने के लिए प्रयास तो करना है। नॉट टू स्टॉप, अगर हार गए हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि रुक जाएं, फिर से कोशिश कीजिए, दोबारा उसको पूरी शक्ति से, पूरी लगन से, मेहनत से, पूरी पावर से फिर से शुरू कीजिए उस काम को। ऐसा नहीं है कि अगर आप एक बार असफल हो गए तो रुक जाएंगे। हारना नहीं है, रुकना नहीं है, आगे बढ़ते जाना है। आगे क्या लिखा है, when you keep on going, जब आप चलते रहेंगे, काम करते रहेंगे, अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहेंगे, ईमानदारी से मेहनत करते रहेंगे, तो जानते हैं क्या होगा, you can make it to the top, आप अपनी मंजिल को प्राप्त कर लेंगे, आप कभी हारेंगे नहीं, अपनी मंजिल पर पहुंच जाएंगे, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे। तो इस तरह से प्यारे बच्चों ये कविता है। अब आप इस कविता में ये दूसरा चित्र है, इस चित्र में ये तीन बच्चे हंस रहे हैं, बहुत खुश हैं क्योंकि ये अपनी मंजिल पर पहुंच गए हैं। और एक चित्र और दिया गया है इस कविता में प्यारे बच्चों, ये तीन बच्चे दिखाए गए हैं यहाँ पर, ये पहाड़ पर, बर्फ़ के पहाड़ पर चढ़ रहे हैं। ये देखिए, ये मेहनत से, लगन से ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं अपने लक्ष्य की। और जब इनके रास्ते में कठिनाइयाँ तो आएंगी तो लेकिन जब ये अपनी मंजिल को प्राप्त कर लेंगे तो इनकी खुशी को आप देख सकते।